नमस्कार साथियों, आप सबको नीतू के वास्तु और ब्यूटी चैनल में स्वागत है। आज हम ऐसे पावरफुल एक शब्द की बात करेंगे, एक अक्षर की बात करेंगे कि जिसे आप नहाते वक्त अपनी उंगली से उस पानी के अंदर लिख देते हैं जिस पानी से आप नहा रहे हैं। उससे आपके जीवन में कई तरह की परेशानियाँ, जो आपके जीवन में परेशानियाँ चल रही हैं, जो आपके जीवन में रुकावटें चल रही हैं, जो आपके मन में नेगेटिव बातें आ रही हैं, वो सभी को ये दूर करता है। ये एक तांत्रिक पावरफुल अक्षर है। हम सभी रोजाना तो नहाते हैं और नहाते वक्त हम सभी मंत्रों का उच्चारण करते हैं। जैसे नहाते समय हम हर हर गंगे गंगे हर, यमुने हर, नर्मदे हर, जितनी पवित्र नदियाँ हैं उसका नाम लेकर के हम स्नान करते हैं। उसी वक्त आप जब इस मंत्र को भी अपने मन में, इस शब्द को अपने मन में बोलेंगे, इस अक्षर को अपने मन में बोलेंगे, तो आपके जीवन से तमाम तरह की परेशानियां, तमाम तरह की तकलीफें, तमाम तरह की रुकावटें आपके जीवन में जो आ रही हैं वो सभी दूर हो जाएगी। यहाँ तक कि अगर आपके कोई रोग है उसका भी निवारण धीरे-धीरे होने लगेगा। सबसे पहले तो आप नहाने जब जाएं तो नहाने में आप जो पानी भरते हैं, बाल्टी में भरते हैं चाहे टब में भरते हैं, उस पानी में आपको तर्जनी उंगली से यानी कि इंडेक्स फिंगर से आपको ट्रायंगल बनाना है, यानी कि त्रिभुज बनाना है। आपको ट्रायंगल बना करके आपको ट्रायंगल के अंदर आपको ह्रीम लिखना है, H R E E M, ह्रीम लिखना है। और उसके बाद अपने मन में ये सोचना है कि माता रानी, माँ दुर्गे, माँ अम्बे, माँ गौरी, माँ भगवती आदि शक्ति माँ मेरी सारी परेशानियाँ दूर कर रही है, मेरी सारी रुकावटें को दूर करके मेरे जीवन की सभी मार्ग खोल रही हैं। मेरी जितनी भी परेशानियां हैं, जितनी भी मेरे अंदर नेगेटिविटी है, सभी को दूर कर रही है, मेरे ऑरा को शक्तिशाली बना रही हैं। इस तरह से आप करके उस पानी से आपको स्नान करना है। आपको ये काम रोजाना करना है। अगर आप चाहें तो इस मंत्र को 11 बार, 21 बार मन में आप बोल भी सकते हैं। नहाने समय रीम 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 करके आप बोल भी सकते हैं। अगर आप जब अपने मन को एकदम से कहें कि बस अब जो करना है, माता रानी हमारी सारी परेशानियां को दूर कर रही है, माँ भगवती आदि शक्ति मेरी सारी परेशानियां को दूर कर रही है। ये एक ऐसा पावरफुल बीज मंत्र है।
कि अगर आप इसे रोज़ाना बोलते हैं, रोज़ाना अपने मन में अनुभव करते हैं, रोज़ाना बोलते हैं, तो आपकी सारी परेशानियाँ, सारी रुकावटें, सारी तरह की तकलीफ़ें, मैं कहूँगी सभी प्रकार की परेशानियाँ अगर आपके मन में उथल-पुथल रहता है वो भी आपकी दूर हो जाएगी। आपकी जितने मन में शंका रहती है कि ये मैं करूँ या ना करूँ, ये मेरे साथ क्या हो रहा है, सभी दूर हो जाएगी। लेकिन याद रखिएगा, जब भी आप करें तो अपना पूरा मन से करें कि हाँ, माता रानी ने मेरी सुन ली, मेरी सारी परेशानियाँ अब दूर होगी। इस मंत्र को आपको इस तरह से, इस बीज मंत्र को लिखना है। ये बीज मंत्र भले ही एक अक्षर का होता है लेकिन बहुत ही पावरफुल होता है। इसमें करोड़ों मंत्र की पावर शक्तियाँ होती हैं। ये इतना पावरफुल होता है। ये मंत्र बुद्धि को तेज करता है, बुद्धि को शार्प करता है। ये मंत्र हार्ट की परेशानियों को दूर करता है। आप केवल नहाते वक्त आप पानी के अंदर ट्रायंगल बनाएंगे तर्जनी उंगली से, इंडेक्स फिंगर से, उसके अंदर आपको ह्रीम लिखना है, बीज मंत्र लिखना है और उस पानी को आप महसूस करके नहाएं कि माता रानी हमारी सारी परेशानियां दूर कर रही है, हमारी सारी तकलीफ़ें दूर कर रही है, हमारी जितनी भी रुकावटें हैं सभी को माता रानी ने दूर कर दिया है। उसके बाद आप इस पानी से नहाएं। आप चाहें तो मन ही मन में ह्रीम ह्रीम बोल के नहाएं। आप देखेंगे कि आपके जीवन में किस तरह से बदलाव आ रहे हैं, आपके जीवन में कितने सारे बेनिफिट मिल रहे हैं। आप करके देखें, बहुत ही आसान सा, सिंपल सा ये तांत्रिक उपाय है। अगर आप करते हैं तो आपके जीवन में बदलाव आना निश्चित है। ये मैं लिख कर दे देती हूँ, आप करके देखें। उसके बाद आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको इससे आपको बेनिफिट मिला कि नहीं मिला। जय माता दी।